इस नए वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, हमारे विंडो लैपटॉप में कई ऐसे फीचर दिए गए हैं जो हमारे लैपटॉप की ना सिर्फ पावर सेव करते हैं बल्कि हमारे काम को भी आसान करते हैं। इन्हीं में से एक फीचर है Sleep Mode का। अक्सर आपने ये मोड यूज़ भी किया होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं एक hibernate mode भी होता है जो हमेशा हमारे लैपटॉप पे डिसेबल रहता है। कुछ कुछ लैपटॉप में ये इनेबल भी रहता है। तो आज के वीडियो में मैं इसे दो पार्ट में आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो हम देखेंगे किस तरीके से आप अपने लैपटॉप में hibernate mode जो है वो इनेबल कर सकते हैं, और साथ ही दूसरे पार्ट में मैं आपको बताऊंगा Sleep Mode और hibernate mode में डिफरेंस क्या है और कब इन्हें यूज़ करना चाहिए। तो बिना देर किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे मेरे लैपटॉप में यहाँ पे Sleep Mode का ऑप्शन जो है वो इनेबल है। यहाँ पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा और लैपटॉप शटडाउन के लिए यहाँ पे आप जैसे ही जाएंगे, यहाँ पे रीस्टार्ट का ऑप्शन आ रहा है, शटडाउन का ऑप्शन आ रहा है, sleep का आ रहा है और साइन इन ऑप्शन आ रहा है, लेकिन hibernate mode का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले तो हम hibernate mode जो है अपने लैपटॉप में इनेबल करेंगे। पहले से ये आपके लैपटॉप में अवेलेबल है, इसके लिए कुछ भी इंस्टॉल वगैरह करने की जरूरत नहीं है। इसके लिए आप अपने कंट्रोल पैनल में जाइए, आप अपने विंडो लैपटॉप कंट्रोल पैनल जाएंगे, यहाँ पे आपको सिस्टम एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कीजिए। सिस्टम एंड सिक्योरिटी पे यहाँ पे देखिए पावर ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे अपने लैपटॉप के पावर से रिलेटेड, जो भी आप इनेबल डिसेबल करना चाहते हैं। और यहाँ पे ऊपर देखिए कंट्रोल पैनल के नीचे यहाँ ऑप्शन पहला जो आ रहा है choose what the power button do, यानी आपकी पावर बटन जो है क्या क्या कर सकती है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इस पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे देखिए मेरे जहाँ जहाँ टिक मार्क लगे हुए हैं वो सारे ऑप्शन जो है इनेबल है, लेकिन hibernate का ऑप्शन जो है वो डिसेबल है because मेरा यहाँ पे टिक मार्क नहीं लगा हुआ है। मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इसे टिक मार्क लगा दूंगा। इसके लिए change setting that are currently, change setting पे मैंने जैसे ही क्लिक करूँगा यहाँ पे मेरे ऑप्शन जो है वो इनेबल हो जाएंगे। मैं फिर से आपको एक बार बता देता हूँ। पावर बटन में जाइए, इसके बाद choose what the power button do में क्लिक कीजिए। यहाँ पे ये ऑप्शन मेरे डिसेबल है, मैं अभी कुछ भी नहीं कर सकता। ऊपर दिए गए change setting that are currently unable पे क्लिक कीजिए और देखिए यहाँ पे अब मुझे सिर्फ टिक मार्क देना है। तो यहाँ पे टिक मार्क करने के बाद आपको नीचे सेव चेंजेस पे क्लिक करना होगा और ये मेरा जो चेंज है ये सेव हो गया है। अब देखिए यहाँ पे मैं जैसे ही क्लिक करूँगा hibernate का ऑप्शन मेरा इनेबल हो गया है, साथ में अब मैं इसे यूज़ कर सकता हूँ। चलिए अब जानते हैं आखिर ये hibernate और Sleep Mode में डिफरेंस क्या क्या है। तो दोस्तों ये दोनों मोड जो हैं इनका बेसिकली वर्क जो है सेम है। आपके लैपटॉप की जो पावर है उसको सेव करना, थोड़ा सा इसमें स्लाइटली सा डिफरेंस है। मैं बताता हूँ आपको कब आपको कौन सा मोड यूज़ करना चाहिए। तो Sleep Mode में क्या होता है, जब भी आप Sleep Mode सेलेक्ट करते हैं तो आपका जो भी वर्क होता है, जितने भी विंडो आपने ओपन कर रखे हैं, क्रोम यूज़ कर रहे हैं या वीडियो एडिटिंग का सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं, वो सारे सॉफ्टवेयर जो है आपके ओपन रहेंगे। आपका डेटा जो है जहाँ पे भी है वो सेव रहेगा, वैसे ही ओपन रहेगा। सिर्फ आपका लैपटॉप जो है एक तरीके से थोड़ा सा आ, आ, कम पावर यूज़ करता है, बहुत ही लेस पावर यूज़ करता है, जिसकी वजह से ना सिर्फ बैटरी बचती है बल्कि आप जैसे ही उसे यूज़ करें, आ, अपना पावर बटन ऑन करेंगे फिर से आप तुरंत विद इन सेकेंड के अंदर जो है आप फिर से कंटिन्यू वर्क कर सकते हैं। Sleep Mode हमारा बहुत कम समय के लिए यूज़ करना चाहिए। जैसे आप बाई चांस आधे घंटे के लिए अपना काम छोड़ के, अपना लैपटॉप छोड़ के कहीं जाना चाहते हैं, लेकिन या फिर एक घंटे के लिए आप जाना चाहते हैं, आप अपने लैपटॉप को Sleep Mode में डाल दीजिए। टेक्निकली वो ऑन रहता है लेकिन आपकी स्क्रीन वगैरह जो है और प्रोसेसर वगैरह का जो काम है बिल्कुल निल हो जाता है। बहुत कम पावर कंजप्शन जो है Sleep Mode में आपका होता है। तो Sleep Mode बहुत कम वक्त के लिए यूज़ करना चाहिए जब आप बहुत लंबे समय तक अपने लैपटॉप को छोड़ के नहीं जा रहे हैं। अब आते हैं हम hibernate mode पे। Hibernate mode और Sleep Mode में बहुत स्लाइटली से डिफरेंट है। Sleep Mode में एक चीज़ और बता देता हूँ, Sleep Mode में जब भी आप Sleep Mode का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं, आपका जो भी डेटा है ना वो सारा रैम में सेव होता है। रैम में जो भी डॉक्यूमेंट होगा, जो भी आपकी फाइल्स होंगी वो रैम में सेव रहेंगी, ताकि जैसे ही आप उसे फिर से वर्क करना शुरू करें तुरंत आपका डेटा सामने ओपन मिले। वहीं hibernate mode में क्या होता है, जब भी आप hibernate mode सेलेक्ट करते हैं आपका लैपटॉप टेक्निकली ऑफ हो जाता है, प्रोसेसर में जो पावर जा रही होती है वो पावर बंद हो जाती है जानी, लेकिन आपका जो वर्क है वो वहीं पे सेव रहता है। ये वर्क जो है आपका रैम की बजाय आपका हार्ड डिस्क में सेव हो जाता है। तभी आप देखेंगे hibernate mode में जब भी आप लैपटॉप ऑन करेंगे थोड़ा ज़्यादा समय लगता है, और Sleep Mode से जब आप लैपटॉप ऑन करते हैं बिल्कुल भी समय नहीं लगता है, क्योंकि आपका जो डेटा है वो दो अलग-अलग पाथ में सेव होता है। Sleep Mode में हमारा डेटा रैम में सेव होता है और hibernate में हमारा डेटा जो है वो हार्ड डिस्क में सेव होता है। दोनों में पावर सेव होती है, लेकिन hibernate Mode में एक तरीके से पूरी तरीके से पावर जो है डिस्कनेक्ट हो जाती है। आप बाई चांस बहुत ढेर सारे आपने टैब खोल रखे हैं, आप नहीं चाहते हैं कि दोबारा जो है वो टैब एक एक करके खोलें, तो ऐसे में क्या है आप अपना लैपटॉप hibernate mode में डाल सकते हैं और एक दिन, दो दिन, तीन दिन तक अगर आपको नहीं यूज़ करना है वो लैपटॉप, कहीं ट्रैवल वगैरह कर रहे हैं, तो hibernate mode सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है। और वहीं अगर घर ही में आप एक घंटे दो घंटे के लिए लैपटॉप छोड़ के जा रहे हैं तो Sleep Mode का ऑप्शन चूज़ कीजिए। दोनों में ही आपकी जो पावर कंजप्शन है वो सेव होता है। तो आज के वीडियो में इतना ही। यहाँ पे मैंने आपको दोनों चीज़ें बता दी हैं। अगर hibernate mode आपके window PC में नहीं इनेबल है तो उसे कैसे इनेबल करें और इनेबल करने के बाद Sleep Mode और hibernate mode को कैसे यूज़ करें। इससे जुड़ा कुछ सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही कुछ और जानकारी चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट में लिख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जल्द मिलता हूँ अगले वीडियो में।